हलो एन वेलकम आप देख रहे हैं बॉलिवोड गफशप आपके साथ मैं हूँ आपकी होस्ट और आपकी दर्सका जोल एंटर्टेन्मेंट कुए राखी सावन फिर से न्यूज हैडलाइन्स में आ गई है हर बार की तरह प्रोफेशनल विवाद को लेकर नहीं बलकि परसनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में है राकी शामत ने दो दिन पहले सोशल मीडिया पर बताय था कि उन्होंने और आदिल खान दर्रानी ने साथ महीने पहले निकाह कर लिया था इस निकाह में राकी ने अपना नाम बदल कर फातिबा रखा था लेकिन जब राकी ने शादी की बात मीडिया में रिविल की तो उन्होंने आदिल पर कई तरह के गंबी रारोप लगा दिये बई ड्रामा कुई है कोई ड्रामा ना हो या कोई कॉन्ट्रोवर्सी ना हो तो राकी सावन किस काम की राकी का कहना था कि आदिल का मराठी बिग बॉस कंटेस्टन के साथ ओफेर चल रहा है आदिल के फोन में उन्हें कुछ चीजें दिखी हैं जो उनके पास सबूत के तौर पर मौझूड है जब आदिल से ने कहा की बात पर सवाल किया गया तो उन्होंने साफ इंकार कर दिया अब एक इंचर्यू में राकी सावत ने अपने सोशल मीडिया पर शेर किया इसमें आदिल केहते दिख रहे हैं कि वो दर्शुकों को दस से बारा दिन बात बताएंगे कि उन्होंने राकी के साथ शादी की है या नहीं उन्हें सिर्फ दस्या बारा दिन का टाइम चाहिए जहां साथ महीने का अंतिजार किया तो भला दस बारा दिन और इंतिजार कर लीजिए लेकिन शुकादरी वाली बात ये है कि इस इंटर्व्यू में राकी ये कह रही है कि आदल खुद इंटर्व्यू शूट कर रही थे आदल ने निकाह से जुड़ी किसी भी चीज़ को ना खबूल किया ना ही इंकार किया मांगा है तो सिर्फ दस से बारा दिन का समय राकी सावन ने जो बादल संग अपने निकाह की बात बताई थी तो उन्होंने इस दोरान के कई वीडियो और फोटोस भी शेयर किये थे राकी दावा कर रही है कि उनके और आदल के बीच चीज़े ठीक नहीं चल रही जिसके बाद उनने एक कदम उठाना पड़ा हाला कि आदल ने उनसे मना किया था कि निकाह की बात को वो मीडिया के सामने रिवल ना करें लेकिन राकी तो राकी है उनके पेट में कोई बात पश्टी का है पेपराजी को देखकर वो तो पागल हो जाती है लेकिन जब आदिल के अफ्यर की बात राखी को पता लगी तो वो रुकी नहीं मीडिया में रो रो कर राखी ने सारी सचाई बता दी शारू खान, दिपिका पदकोन और जॉन अबराहम स्टार फिल्म पथान के रिलीस का फैन्स बेस सबरी से इंतजार कर रहे हैं कर रहे हैं ना मैं अभी बहुत कर रही हूं लेकिन रिलीस से पहले एक कॉंट्रोवर्सी और हो गई है कॉंट्रोवर्सी पथान से पहले से ही जुड़ी आ रही है सुनने में आयका कि जॉन अबराहम पथान के ट्रेलर से नाराज है ये भी कहा गया कि उनके शारू खान के बीच सब को स्थीक नहीं है एनट करो पर जॉन अबराहम ने रियाक्ट किया है जॉन की पोस्स से इशारा मलता है कि उनके शारू के बीच कोई मदबेद नहीं है और ना ही में पथान के ट्रेलर को लेकर अफसेट है जॉन अबराहम ने अपनी पोस्ट में लिखा सिल्मा के मेरे इतने सालों में ये मॉमेट जो अभी है काफ़े स्पेशल है ये शांदार है कि आप सभी ने पथान के ट्रेलर को इतना प्यार दिया इस मूवी को बनाने में काफ़ी मेहनत लगी है ये बड़ी फिल्म है आदित्या चोप्रा ने हमेशा मुझे मेरे सबसे बेस्ट रोस दिये है और मैं आपके ये देखने का इंतिजार नहीं कर पा रहा था जो सिधात आदन ने मेरे और फिल्म के साथ किया है मैं पठान के बारे में बहुत कुछ कहना चाहता हूँ लेकिन चलिए 25 जनवरी तक का इंतिजार करते हैं एक बड़ी बिग स्क्रीन अंटेटेनर देखने के लिए तैयार होते हैं एक बार फिर से पठान के ट्विलर को बेश उमार प्यार देने के लिए शुक्रिया 71 अनुवल मिस यूनिवर्स पेजिंट का आगाज 14 जनवरी को लुजियाना के निउ और्लियंस में औरनेस्ट एंड मोरियल कन्वेंशन सेंटर में होगा पूरी दुनिया की निगहा मिस यूनिवर्स पतियोगिता पतिकी हुई है इस साल दुनिया भर 66 पतियोगितों ने यानि कंटेस्टेंट्स ने पेजिंट में हिसा लिया है मिस यूनिवर्स पेजन्ट की विनर को पूर्व मिस यूनिवर्स हर्णाज संधू जरीद का ताज पहनाएंगी अल्मानिया से डेटा, कोमोनी, अंगोला, सुवालिया, डस्तलवा, एंटोनिया, अर्जंटिना से बोईबरा, कैबरेरा, अर्मानिया से कृस्टेना, अरूबा से कियारा एरंड और आस्टेरिया से मॉनिक रिले, बेल्जियम से जेन बर्ल अरले, भुतान से ताजी छोडे, ब्राजर से मिया मोमोदे, कनादस से अमेलिया और भारत से दिव्याराय सही दुनिया भर की 86 कंटेस्टेंस मिस यूनिवर्स के ताज के लिए मैदान में है, वहीं मिस यूनिवर्स के 71 एडिशन में भारत का पतिदुत कर रही, दिव्याराय नेशनल कॉस्ट्यूम के सूनी की चुडिया के रूप में और्थियल पोर्ट्रेल से इंस्पार है, जो डावोसिटी के साथ सर्भाव में रहने किया ध्यात्मिक सार के साथ साथ हमारी समृद्धी, सुन्सकृती, वरासत की संपत्ती का प्रतीक है, और ऐसी ही मसालेदार चपती खबरों के लिए देखना मत भूलिए बॉलेवोड का प्शाप